मेरा नाम है आतिर एमत और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल स्टीवन सेकर जो के बहुत दी फेमस इंवेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट है उन्होंने अपने प्रोग्राम हार्ट टॉप पे पाकिस्तान के फॉर्मर फाइनांस मिनिस्टर और मिया साब के संधी जी को इंटर्व्यू के लिए बुलाया और इस प्रोग्राम में आना इसागडार की जिन्देगी की शायद सबसे बड़ी गलती साबित हुआ क्योंकि इसागडार भूल गहे थे कि ये पाकिस्तानी मीडिया नहीं है जो कि इनकी गवर्मेंट से इस्तिहारात के मद में पैसे वसूल करके इनकी चोरियों और करप्शन पे पर्दे डालेगा मेरे ख्याल से इसागडार शायद ये सोच कर गए होंगे इस शो में कि वहाँ जाकर भी वोट को इजड़ दो वाला रोना रोकर लोगों की हमदर्दियां असिल कर लेंगे जैसा के PMLN के आलमोस्ट सारे ही लीडर्स पिछले दो तीन सालों से करते आ रहे हैं लेकिन हुआ इसके बिलकुल उलट एंकर के सब सवालातों से इसागडार मुकमल तोर पर एक्स्पोज हो गए एंकर इतना well informed था कि शुरू में तो इसागडार ने जूट बोलकर भी जान शुडाने की कोशिश की लेकिन एंकर ने उनके हर जूट को counter किया और इसागडार के पास सिवाई चुप रहकर अपनी इज़त बचाने के और कोई रास्ता नहीं बचा पूरे इंटर्व्यू में इसागडार का गला और उनके लहजे से यही लग रहा था कि वो किसी भी टाइम रो देंगे और इंटर्व्यू के एंड में तो उनके आंखों में आंसू भी आ गए लेकिन स्टीफन सेकर जो के एक ब्रिटिश जर्नलिस्ट है उन्होंने सक्स सवालों से बुरी तरह इस हागडार को एक्सपोस किया और पीमलन की करप्शन को भी बेनकाब किया और वो इस टाइम पाकिस्तान में लोकल जर्नलिस्ट से ज़ादा वाइरल हुए हैं अब जर्णा बात करते हैं पीमलन के स्टान्स की जब से पी टी आई और इम्रान खान गवर्मिंट में आये हैं पीमलन दो बातों का ही शोर मचा रही है एग यह कि इम्रान खान सेलेक्टेड हैं और वो अवाम का मेंडेट चोरी करके पावर में आये हैं जबके दूसरा ये कि नवाज शरीफ एंटी स्टैबलिश्मेंट हैं और वो सिविलियन सुप्रीमेसी के लिए स्ट्रॉगल कर रहे हैं जब धानली वाली बात इसाग डार ने बीबीसी के शोर में गई तो एंकर ने यूर्पियन कमिशन रिपोर्ट का हवाला देते हुए का कि इस रिपोर्ट के मुताबिक कुछ बेजाब्तगियां कुछ हलकों में हुई हैं लेकिन ओवर ओल ये फ्री एंड फियर एलेक्शन जिसके जवाब में इसाग डार ने कहा कि हुमन राइट्स रिपोर्ट के मुताबिक दो धानली हुई है अब अब अंदाजा करें कि इसाग डार इतना बोखला गया था कि हुमन राइट्स रिपोर्ट का हवाला दे रहे हैं जिसका एलेक्शन से कोई तालुक ही नहीं है हु जबके European Commission Reports के मताबिक तो यह election free and fair होए थे तो जाहिर है वो अवामी वोट से ही उपर आए तो PMLN यहां भी अपने इस stance को defend करने में नाकाम ली और जब establishment की बात वी तो इसागडार का कहना था कि मिया साब को इस बात की सजा मिली है कि वो civilian supremacy की बात करते थे और यह बात पाकिस साब को judiciary के जरीए नाहल करवाया स्टीफन सेकर ने इस बात का जवाब यू दिया कि जब मिया साब ज्यावल हग के हातों में हाट डाल कर पावर के मजे ले रहे थे तब उनको civilian supremacy क्यों न याद आई यानि कि जब तक military नवाज शरीफ को support कह रही थी और नवाज शरीफ ही अजीब सा दिया वो कहते हैं कि यह जो नवाज शरीफ है वो evolutionary process से गुजदर रहे थे अब मुझे तो सिर्फ एक ही evolutionary process पता जो डार्विन की evolution theory है तो यह अगर मुझे कोई समझा दे तो बड़ी मेरवानी होगी और साथ ही साथ मेरा तो यह opinion है कि अगर नवाज शरीफ को इतनी civilian supremacy की मतलब थी कि civilian supremacy होनी चाहिए तो वो फिर ज्यावल हक के through क्यों सियासत में एंटर वह यानि कि एक dictator के जूते चाट कर political career बनाना ठीक है और फिर उसके बाद military को इगाली देना जब आपको वो power से निकालने तो नवाज शरीफ establishment के खिलाब सिर्फ इसलिए निकले हैं क्योंकि establishment ने इनके सर से हाथ उठा लिया था अगर नवाज शरीफ साब इतने ही जम्हूरी थे तो उन्होंने राही शरीफ साब को extension क्यों offer की और साथ ही साथ उनको 40 मुरब्बा इजाफी जमीन भी allot करवाई एक four star journal को 50 एकर जमीन allot होती है जबके नवाज शरीफ ने 40 एकर इजाफी allot कराई राही शरीफ को मतलब उमीद तो उनको यह थी कि शायदिये करने से उनको establishment की हमाया थासिल हो जाए लेकिन हुआ उसके उलटी interview के दुरान एक और interesting part तब आया जब इस हागडार से उनकी properties के बारे में सवाल किया गया कि वो कितनी property on करते हैं तो शुरू में तो बड़ी कोशिश की इस आगडार ने कि वो किसी तरह जूट बोलकर इस सवाल से बच जाएं लेकिन स्टीफन एकर ने उनको बुरी तरह सवाल में फसा लिया था तो in the end वो इस बात पर मानें कि उनकी सिर्फ एक property है पाकिस्तान में खेर ये भी घलत news है अगर मुझे कोई प्रूफ मिला तो मैं साइट पर की शेयर कर दूँगा उनकी एक property नहीं है सबको पता है कि इतनी corruption कर कि कोई एक घर तो नहीं ना बनाता जाहर है जो human rights की violation करती है और जो convicted होते हैं या जिनका तफ्तीश हो रही होती है उनकी virtual killing करती है अब ये virtual killing क्या चीज़ है ये अगर कोई मुझे समझा दे तो मेरे इल्म में भी हिजाफा हो जाएगा virtual killing का तो सिर्फ उन्हीं पता होगा फिर एंड में यहीं कहूंगा कि अगर पाकि जिश्वत के तोर पर अर्बों के इस्टिहारात दिये तो इसलिए मीडिया कभी भी हिमत नहीं करेगा कि वो नवाज श्रीफ की corruption को expose करें वीडियो के आखिर में यही कहूंगा कि अगर आपको मेरा तज्जिया पसंद आया तो मेरे चैनल को like करें और वीडियो को subscribe करें ता आगे आने वाली वीडियो का notification आपको मिल सके